लेकिन सवाल यहाँ पर उठता है कि जनता के लिए वाकई में काम किसने किया है, विकास के मुद्दों पर बहस होनी चाहिए।
नहीं देखिए, अगर बेसिक विकास की बात करें और राजनीति से हट करके अगर बात करें, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो मूलभूत होता है, तो डेफिनेटली उसमें बीजेपी जो है ने काफी तेजी से विकास किया है। ये एक योगदान जो बीजेपी का है वो हमें मानना चाहिए, राजनीति अपनी जगह है। कांग्रेस के टाइम में ज्यादातर विकास इस तरीके से होता था कि क्षणिक जो सुख होता था या इमीडिएट बेनिफिट जो मिलते थे, ये फ्री दे दो, ये दे दो, ये दे दो। आम आदमी पार्टी का भी वही रवैया है, ये फ्री दे दो, ये फ्री दे दो, लेकिन उससे जो है परमानेंट और लॉन्ग टर्म जो है क्योर नहीं होता है जो समस्याओं का होता है। अगर हम विजनरी विकास की बात करें कि एक ऐसा विकास जो कि एक बार हो जाए तो 100 साल तक की प्लानिंग को लेकर के सरकार करे, तो उसमें तो बीजेपी जो है बेजोड़ है, डेफिनेटली ये मानना पड़ेगा। इसके साथ साथ सरकारों की ये भी जिम्मेदारी होती है कि जो इमीडिएट प्रॉब्लम होती है, जैसे मान लीजिए राशन देना, सस्ते में राशन देना, महंगाई वगैरह को कंट्रोल करना, तो इसमें बहुत सारे फैक्टर होते हैं।
हाँ। हम्म
सेंट्रल का और स्टेट का रोल होता है, ग्लोबल इकोनॉमिक कंडीशन का भी रोल होता है। तो उसके लिए ठीक है उतना सेटिस्फैक्ट्री नहीं हो, लेकिन सरकार लगातार जूझ रही है और एक परमानेंट सोल्यूशन कर रही है।
हम्म ठीक है, ठीक है, नवीन प्रशाली जी बोलना चाह रहे हैं।
मैं ये नहीं बोलता हूं दो लाइन।
ठीक है, ठीक है, जी आप भी जानते हैं सर, चुनाव से पहले जो ये मेल मुलाकातें होती हैं इसके कई सियासी मायने भी निकाले जाते हैं।
ये कोई बहुत आश्चर्यजनक बात नहीं है।
हम्म
आप देखिए, दो तरीके के लेयर होते हैं अगर डायनामिक्स की एनालिसिस करें।
हम्म
एक इंटरनल कंपटीशन होता है, एक एक्सटर्नल कंपटीशन। एक्सटर्नल कंपटीशन हो गया जैसे बीजेपी और कांग्रेस आपस में प्रतिद्वंदिता हो, कौन चुनाव जीतेगा।
हम्म
इसके साथ साथ आप ये देखिए कि जो एक इंडिविजुअल लीडर होता है उसके इंडिविजुअल गोल भी होते हैं, वो अपनी महत्वाकांक्षाएं भी उसकी होती है।
हम्म
जब उसको लगता है कि भाई एक पार्टी में हमारी जगह सुरक्षित नहीं है या हम कमजोर हो रहे हैं, तो अपने आप को मजबूत करने के लिए दो तरीके से ऑप्शन देखता है।
हाँ।
पहली कोशिश तो ये होती है कि भाई विद इन पार्टी ही हो जाए, पार्टी के बाहर न जाना पड़े। लेकिन अगर उसको बेटर अपॉर्चुनिटी पार्टी के बाहर मिलती है तो वो बाहर के नेताओं से मेल जोल बढ़ाना शुरू करता है।
हम्म
अगर वो व्यक्तिगत रिलेशन नहीं है तो, अगर वो राजनीतिक मेल जोल की मैं बात कर रहा हूँ, व्यक्तिगत में तो शादी वगैरह हो गई, आना जाना वो दूसरी चीज है।
हम्म
तो वो चाहे बीजेपी हो या कांग्रेस हो, अभी चुनाव के पहले आप ऐसे देखेंगे, अभी मुलायम सिंह यादव जी संघ प्रमुख भागवत जी के साथ मिले थे, तो उसके भी बहुत सारे मायने हैं।
हम्म
लेकिन इसमें कोई मैं इसको गलत चीज नहीं मानता हूं। ओपन politics है, ओपन प्लेटफॉर्म है, हर नेता को, हर आदमी को इंडिविजुअल ये चॉइस है, वो कहाँ रहे, वो क्या काम करे, ग्राउंड लेवल पे अपने प्रभुत्व को जमाए रखने के लिए वो कैसे क्या कर सकता है, पार्टी के अंदर और पार्टी के बाहर, जहां उसको बेटर अपॉर्चुनिटी मिलेगी।
हम्म नहीं, क्या गृह युद्ध जैसी स्थिति बन रही है कांग्रेस में? AK Mishra ji. हाँ। हम्म हम्म
और ये सारी कवायद जो दिख रही है, चाहे हरीश रावत जी का संघर्ष हो, हरीश रावत जी का भी संघर्ष अल्टीमेटली कहीं ना कहीं उनकी जो अपनी महत्वाकांक्षाएं हैं उसके लिए है।
हम्म
नवजोत सिंह सिद्धू की भी अपनी महत्वाकांक्षाएं हैं, सारा संघर्ष उनका।
हम्म ठीक है, लखपत बुटोला जी, ये व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा है सर, झलक रही है सोशल मीडिया पर भी।
हर आदमी की अपनी जो व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाएं हैं वो सेंटर में
हाँ ठीक है, AK
देखिए।
रख करके ही जो है बैलेंस बनाने की कोशिश करता है।
mishra जी रुके, लखपत बुटोला जी।